मैं राहुल सिंह और आज हम बात करेंगे rajan pandit के बारे में, वायरल फ़ोटो के बारे में, वायरल न्यूज़ के बारे में। rajan pandit अभी दो तीन दिन पहले गिरफ्तार हो गए और कुछ न्यूज़ वाले के तरफ से मैंने जब कहा था कि अभी कोई यूपी पुलिस द्वारा आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है, तो अगले ही दिन न्यूज़ का कुछ कटिंग, कुछ पेपर ये सब डाल दिया गया और बताया गया कि rajan pandit गिरफ्तार हो गए। चलिए ठीक है, गिरफ्तार हो गए, लेकिन मीडिया और न्यूज़ ये जो होते हैं देश की चौथा स्तंभ होता है और उसका काम है निष्पक्ष होकर किसी भी जो सही है सही और गलत है गलत वो दिखाना। लेकिन अगर हम चाहें कि भाई टारगेट करके उस आदमी का सिर्फ गलती दिखाएं, उसका सही नहीं दिखाएं, तो ये तो न्यूज़ का काम नहीं है, ये आम पब्लिक कर सकती है। और ये सब होता गलती अगर सही गलत का फैसला अगर हम ही कर लें तो कार्यपालिका और न्यायपालिका का अस्तित्व ही क्या रह जाएगा हमारे देश में। तो rajan pandit तो गिरफ्तार हो गए हैं, लेकिन उन पर जो आरोप लगे हैं और जो आरोप लगाया जाता है किसी भी व्यक्ति पे, केस तो हम किसी व्यक्ति पर कर सकते हैं, यहाँ तक कि मोदी जी पर भी केस हो जाता है या जितने भी सुपरस्टार से लेकर राजनेता किसी पर भी कोई भी केस कर सकता है। ये आदमी का अधिकार है, मौलिक अधिकार है, कानूनन अधिकार है कि हम किसी पर केस कर सकते हैं। लेकिन जब तक उस आदमी का जुर्म साबित नहीं होता है तब तक उसे मुजरिम नहीं कहती है, कोर्ट ही मुजरिम नहीं कहती है। सिर्फ बताया जाता है कि इन पर ये आरोप है। तो rajan pandit पर जो आरोप लगे हैं, जो दफा लगाए गए हैं यूपी पुलिस द्वारा, वो nisha pandey के जो उन्होंने आवेदन दिया है, एफआईआर जो उन्होंने दर्ज करने के लिए आवेदन दिया था, उसके आधार पर उसका जो धारा लगाया जाता है वो धारा लगता है और वही धारा लगाया गया है। और nisha pandey, जो लोग आज नए देख रहे हैं हमारे चैनल को, उनको बता दूं कि nisha pandey ने उन पर आरोप लगाया था रेप का, और आठ महीने की जो बच्ची है वो rajan pandit का है, और 25 लाख रुपए गबन का। तो इनका यह पहला मामला नहीं है। भोजपुरी इंडस्ट्री में बहुत सारे हीरोइन हैं, बहुत सारे सिंगर हैं, जो भी हैं, लेकिन इनके साथ ही बार बार ऐसा क्यों होता है, ये भी सोचने वाली बात है। और कुछ का नाम तो याद नहीं है, लेकिन पब्लिकली बहुत लोग जानते होंगे मनोज आर पांडे के बारे में। कुछ दिन पहले उनको भी इसी तरह केस में फंसाया गया था और nisha pandey के द्वारा ही फंसाया गया था। ठीक है ना, मैं rajan pandit का सपोर्ट कर रहा हूँ, ना nisha pandey के मैं बुराई कर रहा हूँ, लेकिन जो फैक्ट है, जो सही बात है, जो मान लीजिए rajan pandit को जो न्यूज़ चैनल दिखा रहे हैं एकदम इतना बड़ा ये है वो है, कितने मिलियन लोगों के पास ये खबर पहुंच गया, उन सब के नज़र में rajan pandit क्या हो गए, गुनाहगार हो गए।
तो इस हिसाब से तो लगता है कि कोई सम्मानित व्यक्ति का अगर इस तरीके से उसकी इज्जत को धूमिल किया जाए तो वो तो समाज के नज़रों में जब गिर जाता है तो कुछ भी कर सकता है, आत्महत्या तक भी कर सकता है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो न्यूज़ चैनल वाले का ये काम नहीं होता है कि वो किसी को डायरेक्ट दोषी करार करते। ये है, वो दोषी करार करना न्यायपालिका का काम है और न्यायपालिका पर हमारे पूरे हिंदुस्तान को, हमें ही नहीं पूरे हिंदुस्तान को पूरा विश्वास है कि हमारी न्यायपालिका जो कार्य करती है वो कभी गलत नहीं करती है। rajan pandit गिरफ्तार हो गए हैं, अब उन पर जो आरोप है उनका सबूत nisha pandey पेश करेंगी या जो भी हो। अभी तक तो मीडिया में या कोई न्यूज़ में वो कुछ पेश नहीं कर पाई हैं, लेकिन हो सकता है कोर्ट में अब क्या पेश करेंगी नहीं करेंगी, उनके पास कुछ होगा तो पेश करेंगे, नहीं होगा तो कुछ नहीं करेंगी। और ये हमारा व्यक्तिगत राय नहीं है, ये सभी जनता की, आम जनता की आवाज़ है कि जो भी जांच हो निष्पक्ष जांच होना चाहिए, दोनों पक्ष के जो दोषी हो सज़ा मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि दोषी को बरी कर दो और निर्दोष को सज़ा दो, दोषी को सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन निष्पक्ष जांच होने के बाद। तो आप लोग का भी जो इस, इस मुद्दे पर जो भी कमेंट होगा, राय होगा, हमारे कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंदुस्तान, जय बिहार, जय भोजपुरी।